अगर आप इस चैनल पर पहली बढ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइक और मटन दबार ना बुलिए यहाँ पर आपको इसी तरह की लेटेस्ट नोटिफिकरन जो की सिख्छा से जुड़ी हुए चतिस गर्स से जुड़ी हुए वो लगतार आपको इसी चैनल पर मिलती रहेगी आज की इस नीज में आपको यहाँ पर दुर्ग यूणिवर्सिटी में पेजी सेमिस्टर की परिक्ष्ट कब होगी बीएट के खाली सीटो पर एडमिशन कब और अगली लिस्ट कब निकलेगी अटल यूणिवर्सिटी परिक्ष्ट और नमंकन फाम कब से भर जाएगा पो कि कुलपती डाक्टर अरुना पल्टा ने सभी प्रिंसिपल्स की ऑनलाइन बैठक ली और बैठक में कुलपती ने प्रिंसिपल्स को जानकारी दी की यूणिवर्सिटी द्वारा रेगुलर स्टुडेंट की प्रतम और तरतिय सेमिस्टर की पिसनातकोत्तर को दिसंबर माहा के अंत तक पूरा कर ले अफ्लाइन पद्धति से जनवरी माहा में प्रस्तावित थेवरी परिक्षा के पूर हुआ प्रैक्टिकल एक्जाम अनिवारे रुप से पूरा करवा लेना है परिक्षाओं के आविजन की तिति के संबंद में डाक्टर कुलपती अरुना पल्टा ने उच्छ सिक्षा विभाग छत्तिरगर सासन त्वारा सत्र दो हजार 21 बाविसेतु जो अकाडेमिक कलेंडर जारी हुआ है उसका पूरी तरह से पालन करने को कहा है कुलपती ने समस्त प्रिंसिपल्स को इस बात के लिए भी निर्देशीत किया है कि वर प्रिंसिपल्स के लिए प्रिंसिपल्स के लिए दूसरे चरण की पहली लिष्ट जो है पिछले गुरु आरको दो दिन पहले जारी हुई थी पहले चरण के बाद करीपाश जारी है अचीती सभी सीटे आबंटित की गई डियलेट की दूसरी लिष्ट चार दिसंबर को यान की आज जारी होगी डियलेट में तीन हजार से अधिक सीटे खाली है पिछले कुछ वर्सों से बीएट की डिमान बड़ी है इस बार भी बीएट के करीब साड़े 14,000 सीटों के पहली लिष्ट में खाली सभी सीटे बार दी गई इन सीटों पर अब 6 दिसंबर तक एडिमिसन होगा दूसरे चारण की दूसरी लिष्ट 15 दिसंबर को जारी होगी अटल बिहारी वाजपाई उनिवर्सेटी ब्लासपूर से संबंद जिले के सभी कॉलेज में अध्यायन र परिक्षय फार्म वह नमंकन फाम भरने के लिए तीती की गोसना कर दिया अटल युणिवर्सेटी द्वारा जारी सरकूलर के अनुसार अगर तैश समय में स्टूडेंट द्वारा नमंकन फार्म वह परिक्षय फार्म नहीं भरा जाता तो उन्हें आगैशे होने वाली ती को ओपन हो जाएगा सेक्षनिक सत्र दो हजार इकिस बावीस में अटल युनिवर्शिटी की समस्त मुख्य परिक्षा सेमिस्टर परिक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन नमंकन वह परिक्षा आविदन फार्म भराया जाएगा एयू के परिक्षन यंत्रक डाक्टर पीके पांडे ने बताया कि परिक्षा फार्म वह नमंकन फार्म भराया जाने विस्त्रूच जानकारी 9 दिसंबर को घोशित हो सकती है स्पार्ट एड्मिशन के बाद भी तक्निकी विस्वेद्दाला विलाई के यूटीडी में संचालित एम प्लान पाठ्यकरम की सीटे खाली रहे गई है चालिस में से केवल अठारा सीटे ही भर पाई है अब खाली सीटों पर एड्मिशन के लिए ब्यर्थी 6 दिसंबर को साम साड़े 5 बजे तक आविदन कर सकते हैं ब्यर्थियों को 500 रुपे सुलक के साथ आविदन करना होगा सीजी कोटा के लिए 22 जीसमे अनारक्षित वर्ग के लिए 6 OBC के लिए 4 तता SC के लिए 4 और ST के लिए 8 सीटे है यदि एड्मिशन के लिए पियजी के लिए हैंडिकेप्टेट उम्मीदवार उपलब्द नहीं होते तो अनारक्षित वर्ग को प्रवेश आबंटित कर दिया जाएगा सत्र दोहजार इकिस बाविश के लिए सहरी नियोजन में दो वर्षिय चार सेमेस्टर पूर्णकाली एमपलान पाठ्यकरम में प्रवेश के लिए सभी पात्र उम्मीदवारों के लिए तक्निकी विश्विद्याला ने आवेदन आमत्रित किया है 500 रुपे सुल् साइड या क्यू आर कोड का उप्योग कर चकेंगे सभी उपी आई एप से भुक्तान स्विकार किये जाएंगे चत्यजगर स्वामी विवेकनन तक्निकी विश्विद्याला के एमपलान कोर्श में प्रवेश के लिए अभ्यरत्यों को सभी दस्तवेश सामिल करना होगा जि अगर गैप किया है तो आधि आवेदन के साथ सब्मिट करना होगा जिले के सबसे बड़े महाविद्याला के रूप में सुमार होने वाले स्वसासी सास्किया दिग्वीजे महाविद्याला में आखिरकार इस्थाई प्रचारे की नियुक्ति कर दी गई है उच्छ शिक्ष अगर महाविद्याल में पदस्त रहे डाक्टर एल टांडेकर को प्रचारे की जिमेदार यहाँ पर सौंपी गई है बिलासपूर की बात करते हैं तो सहर के अग्रणी साइंस कॉलेज का ए ग्रेट का तम गचीन गया है साइंस कॉलेज को राष्टे मुल्लाइंक ने प्रत् अटल यूनिवर्शिटी से संबंद थे पर यह भी अब कम होते जा रहा है इसके पहले बिलासा गल्स कॉलेज भी ए से 2.53 अंग के साथ भी प्लस ग्रेड हो गया है ए ग्रेड होने पर ही कॉलेजों को आटोनामी का दर्जा मिलता है इसे मिलासा गल्स कॉलेज के बाद अब साइंस कॉलेज के अटोनामी पर भी खत्रा है सेंट्रल बोर्ड आप सेंट्री एजुकेशन यानि सीवी एसी ने एक अक्छा दस्वी बोर्ड की टर्म वन परिक्षा के एक दिन बाद ही सोशल साइंस विसे की आंसर की जारी कर दी है परिक्षा में सामिल होने वाले स्टू सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद मिलते अगले वीडियो में